गांव का गरीब आदमी और उसका आत्मसम्मान। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में रमेश नाम का एक गरीब आदमी रहता था। वह मेहनती था और अपना जीवन ईमानदारी से व्यतीत करता था। गांव के लोग उसकी गरीबी का मजाक उड़ाते थे, लेकिन रमेश कभी किसी से कुछ नहीं कहता था। वह जानता था कि उसका आत्मसम्मान उसकी सबसे बड़ी संपत्ति है। एक दिन गांव के अमीर व्यापारी रामलाल ने अपने खेत में काम करने के लिए मजदूरों की जरूरत महसूस की। उसने रमेश को बुलाकर कहा, तुम मेरे खेत में काम करो, मैं तुम्हें अच्छे पैसे दूंगा। रमेश को काम की जरूरत थी, लेकिन रामलाल ने एक शर्त रखी कि रमेश को काम के दौरान अपनी पीठ पर गरीब लिखा हुआ एक तख्ती पहननी होगी। रमेश को ये शर्त बहुत अपमानजनक लगी। उसने शांति से कहा, मुझे आपकी पैसे की जरूरत है, पर मैं अपने आत्मसम्मान से कभी समझौता नहीं करूंगा। आप मुझे चाहे कितना भी पैसा दें, लेकिन मैं अपनी गरीबी का प्रदर्शन नहीं कर सकता। रमेश ने वह काम करने से इनकार कर दिया और गांव में एक छोटी दुकान खोलने का निश्चय किया। धीरे धीरे उसकी मेहनत और ईमानदारी से उसकी दुकान चल पड़ी और वह अपनी गरीबी से बाहर निकल आया। उसकी कहानी से गांव के लोग भी प्रेरित हुए और उन्होंने समझा कि धन से ज्यादा महत्वपूर्ण आत्मसम्मान और ईमानदारी होती है।